Ketu पे चलते हैं क्विकली। तो फर्स्ट हाउस मेरा फेवरेट, आप इनवर्ड हो जाते हैं, आप अपने अंदर झांकते हैं। हाँ, अगर सन वहां पे रहे और कॉम्बिनेशन सन के साथ कहीं से कंजंक्शन, कहीं से एस्पेक्ट वगैरह हो, कंजंक्शन और कहीं से एस्पेक्ट हो गया तो थोड़ी मुश्किल है, क्योंकि आप इनवर्ड होते हुए भी आपके अंदर अहम बहुत है, बहुत ज्यादा ईगो है और वो आपके लिए मुश्किल है।
ईगो।
लेकिन Ketu फर्स्ट हाउस में मोक्ष के लिए, स्पिरिचुअलिटी के लिए आपको अपॉर्चुनिटी देते हैं दशा अंतरदशा में कि आप अंदर देख सकें।
हम्म।
दूसरा, Ketu किसी भी घर में होंगे बत्तीस साल के एज के आसपास एक झटका आपको दे देते हैं।
हम्म।
अब वो हेल्थ से रिलेटेड दें, वेल्थ से रिलेटेड दें, रिलेशनशिप से रिलेटेड दें, वो आपको पकड़ना होगा राशि से और जो प्लैनेट साथ में है। यही Ketu दूसरे में चले जाए, देखिए, अच्छा Ketu का एक और है कि जिस घर में बैठे हैं उस घर को आपने साध रखा है, तो पहले घर में ऑलरेडी आप अपने आप को आपने साध रखा है।
हम्म। और ये भी आता है।
साधने का मतलब क्या होता है? अब इस जीवन में आपको राहु चला रहे हैं, Ketu तो चला नहीं रहे, Ketu तो बेचारे पीछे लगे रहते हैं, आप चलते नहीं हैं। जो साध रखा है, क्योंकि Ketu ने साध रखा है, उसका यूटिलाइजेशन राहु करते हैं। ठीक है, समझिए इस चीज को।
हाँ। हाँ।
राहु क्या यूटिलाइज करते हैं? राहु जब यूटिलाइज करना शुरू करते हैं तो कहते हैं, you know, तुमको तो ये सारी चीजें आती हैं, मंत्र आती हैं, प्रेजेंटेशन आता है, स्ट्रैटेजी आता है, और धीरे धीरे ये राहु आपके दिमाग में उसको बढ़ाते चले जाते हैं और आप इतने अहमी हो जाते हैं उस सब्जेक्ट को लेकर के जिसको आपने भोग रखा है, जिसको आपने साध रखा है, कि उसके बाद आपका इग्नोरेंस चला शुरू हो जाता है, ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं और पूरा का पूरा एक बार में खत्म हो जाता है। और वो होता है जब जब वही बत्तीस साल के उम्र आते आते ये स्थिति होती है, क्योंकि ये आपका ओवर कॉन्फिडेंस आपको ले डूबता है।
Rahu Ketu को खराब कर देता है।
इसलिए राहु का उपाय Ketu और Ketu का उपाय राहु से किया जाता है। तो इसी कॉन्सेप्ट को ट्वेल्थ सेकंड में पकड़े, बत्तीस साल की उम्र में एक बार पैसा जाएगा, वेल्थ या फैमिली से कनेक्शन टूटेगा, घर छोड़ दोगे आप, या फिर हो सकता है वेल्थ चला गया आपकी, स्पीच में दिक्कत हो सकती है, नो डाउट। कभी एक्सीडेंट हुआ तो चेहरे वाले एरिया में आपको मेजर Surgery वर्जरी हो सकती है। पान गुटखा सिगरेट अगर मेरी तरह पीते हैं तो सतर्क रहिए, माउथ कैंसर हो सकता है। मतलब मैं सिगरेट पीता हूँ तो मैं तो ओपनली बोलता हूँ, वो तो धोती कुर्ता वाला पंडित जी तो हूँ नहीं मैं, भाई गलती है, अब है तो है, क्या किया जा सकता है। अब वो लोग बोलेंगे तो फ्री will say आप छोड़ क्यों नहीं देते? टू बी ऑनेस्ट मैं छोड़ना ही नहीं चाहता हूँ, मैं तो राहु को लेके चल रहा हूँ, Ketu को सुबह सुबह यूटिलाइज करता हूँ। ठीक है, अपना अपना तरीका है सोचने का। <laughs> ठीक है, तो कुछ चीजें इंसान के साथ जाती हैं, क्यों यश- यशवी, हम हमेशा ये बात करते हैं।
<laughs> बहुत चीजें जाएंगी आपके साथ।
<laughs> हाँ, हाँ, वो किसी और दिन हम लोग डिस्कस करेंगे। और ये Ketu दूसरे हाउस में ये देता है। देखो तीसरे हाउस में Ketu को थोड़ा प्रॉब्लम है, जैसे नाइन्थ में इनको प्रॉब्लम है, तीसरे में उनको क्रिएशन से बहुत मतलब, वो बोलने का घर है, क्रिएशन का घर है।
हाँ।
He doesn't want to create.
ये तो कोई मुंह ही नहीं है, बोलेगा कैसे?
हमें हाँ नहीं, एक तो बोलेंगे नहीं, और दूसरा क्रिएशन में उनको इंटरेस्ट नहीं है, वो क्रिएट नहीं करना चाहते, क्योंकि क्रिएशन जो है लीड्स टू रीबर्थ।
हाँ। डिस्ट्रॉय करना है।
वो डिस्ट्रॉय करने वाले, जो पुराना कर्मा बचा हुआ कैंसिल करो यार, खत्म करो। तो थर्ड, हाँ, थर्ड हाउस में Ketu को ये प्रॉब्लम होती है।
मोक्ष में जाना है।
और थर्ड हाउस आपके को-बॉर्न का भी है, को-बॉर्न भी उनको पसंद नहीं पड़ता है Ketu को, क्यों? क्योंकि को-बॉर्न जो है वो आपको कर्म आगे लेकर के जाते हैं। शिट। हाँ। <laughs> हाँ।
थोड़ा उस पे ही रुक जाओ आज। <laughs>
Third house is the house of communication. I was talking about Ketu, power cut हुआ और देखिए कनेक्शन चला गया इंटरनेट का, फिर मैं मोबाइल से कनेक्ट कर रहा हूँ।
Ketu नहीं, पावर का पावर कट भी Ketu है।
हाँ, और
<laughs> कम्युनिकेशन काट दी पावर कट ने।
पावर कट कर, कर दी, तो मैंने उपाय क्या निकाला, मैंने मोबाइल से कनेक्ट कर दिया, लाइट आ गई, सब कुछ आ गई, लेकिन मैंने मोबाइल से बोला नहीं ठीक है, अगर Ketu, Ketu का उपाय करना है तो राहु से उपाय कर लो, वो ज्यादा बेहतर है।
राहु, बल राहु,
ठीक है, हाँ, तो और हम इसको एडिट भी नहीं करेंगे, ऐसे ही छोड़ देंगे, लोग भी देखें, लोग बाग भी देखें कि ये कैसे चलता है।
प्रैक्टिकल एग्जांपल। हाँ, हाँ।
फोर्थ हाउस Ketu, देखो फोर्थ हाउस जहां भी जाएंगे, मैंने कहा कि आपको नुकसान तो बत्तीस साल में देंगे, माता जी की हेल्थ खराब हो सकती है, लेकिन फोर्थ हाउस आपकी प्रॉपर्टी का है, और फोर्थ हाउस में बैठा हुआ Ketu आपको मल्टीपल फ्लैट्स दिलाने की एबिलिटी रखता है। Ketu फ्लैट्स होते हैं, एक बड़ी सी बिल्डिंग होती है, छोटे छोटे पीसेस, हाँ घर नहीं फ्लैट, घर तो फिर राहु है, तो छोटे छोटे, हाँ छोटे छोटे, तो वो कट करते हैं ना पीसेस में, तो एक बिल्डिंग बनी उसमें ऐसे बन गया ब्लॉक, ये वो दिस दैट.
घर नहीं, फ्लैट, हाँ। हाँ। कॉन्ट्रैक्शन है ना, छोटी छोटे एरियाज,
मल्टीपल फ्लैट्स अगर आपको कोई दे सकता है तो Ketu दे सकते हैं। फोर्थ में है या फिफ्थ में भी है, क्योंकि फोर्थ का सस्टेनेंस है, तो वो ये भी दिखाता है कि फ्लैट खरीद के रेंट पे लगा दो जी, पैसा आ जाएगा। खैर वो बाद में बात करेंगे। तो फोर्थ में आपको Ketu ये देते हैं, माता जी की तबीयत खराब हो सकती है, हाउस ऑफ हैप्पीनेस आपका इंपैक्ट हो सकता है बत्तीस साल के उम्र में। अब उस घर के राशि और प्लेनेट के हिसाब से आप देखेंगे कि कहाँ आपकी हैप्पीनेस जो है वो इंपैक्ट हो रही है। ठीक है, आप गाड़ी जो है, आप बड़ी गाड़ी नहीं लेंगे, आप छोटी गाड़ी लेंगे।
काम चलाने लायक गाड़ी, शनि वाली गाड़ी।
हाँ हाँ Ketu, हाँ Ketu शनि वो ब- चल रहा है जी। वो मुझे तो बार बार वो एक स्टूडेंट है उसकी बात याद आती है कि गाड़ी ऐसी है, मेरी बेटी भी, कि गाड़ी ऐसी पापा वो बोलेगी नाम लेगी जो दो तीन लाख में चार लाख में जो आजकल आता है, मैं प्रचार नहीं करना चाहता हूँ। क्या भाई, तो उसमें सिलेंडर लगा दो, एक महीना चल रहा है, खर्च तो लगेगा नहीं, थोड़े से पैसे में बस शहर में आना जाना, ये Ketu है, चलना चाहिए काम, मुझे कुछ और एक्स्ट्रा लेके नहीं चलना है।
हाँ। हाँ।
Ketu पांचवा best placement, you are lucky. जैसे इलेवेंथ में राहु है, यहाँ पे बेस्ट है। अब आपका फ्री विल बताएगा कि आप ग्यारहवें पे ज्यादा जोर दे रहे हो या पांचवें पे। पांचवा आपका मंत्रा चैंटिंग है, और Ketu ये दिखाते हैं कि मंत्रों की साधना आपने पूर्व लाइफ में, पूर्व जन्म में बहुत ज्यादा कर रखी है, पास्ट लाइफ।
हाँ। इम्पैक्ट बहुत सही मिलता है Ketu पांचवे में हो तो।
और इसीलिए मैं कहता हूं कि दो और पांच का कनेक्शन बैठ जाए, मरकरी के साथ कनेक्शन बैठ रहा हो, Ketu के साथ कनेक्शन बैठ रहा हो, वाक सिद्धि इसी को मैं बोलता हूँ। आप प्रेडिक्ट यूं करोगे।
तो बोलो सही हो जाएगा।
अभी एस्ट्रोलॉजर की बात हम लोग, मतलब एस्ट्रोलॉजर जो बोलते हैं कॉम्बिनेशन, उसमें ये combination one of the best combination prediction के लिए, Ketu मिल जाए, मरकरी मिल जाए, दूसरा घर मिल जाए, पांचवा घर मिल जाए। ठीक है, पांचवें घर में आपको एक रिस्क रहता है, वो रहता है बत्तीस साल के उम्र में। तो क्या है, जैसे वहां से हम लोग प्रोजनी देखते हैं,
हम्म, बच्चों।
तो हाँ, तो आप वो बत्तीस साल का एज याद रखें, जिसके पांचवें घर में Ketu है तो शादी पहले कर ले या बच्चा जो प्लान करते हैं, क्योंकि फ्री विल आपके पास प्लान करते हैं, तो आप देखिए कि उस एज के आसपास ना करें, वो एक रिस्क हो सकता है।
हाँ। हाँ।
छठे घर का Ketu क्या देगा भाई? छठे घर को अगर आपने साधा है तो ऋण रोग शत्रु आपने सब साध लिया है। एक आपको बाहर लेके जा रहा है राहु बारहवें में, Ketu बोल रहे नहीं, क्योंकि जब आउटकास्ट की हम बात करते हैं, फॉरेन की बात करते हैं, वो राहु है। जब हम देश की बात करते हैं तो Ketu है। जो अपने लोग हैं, and when I say don't take it otherwise, अपने अपने मतलब जो देश के अंदर है, जो सेम कल्चर वाले हैं, स्टेट के अंदर है, हाँ वो Ketu है।
होम टाउन। हाँ।
ये Ketu आपको ऋण लेने से भी आपको रेस्ट्रिक्ट करते हैं, लोन मत लो, कोशिश करते हैं। लेकिन अगर आपने राहु का सुना ट्वेल्थ में बैठे हुए, तो आप बड़ा लोन लेने का कोशिश करो, क्योंकि आठवें के ट्राइन में, हाँ,
बाहर जाने के लिए, बाहर जाने के लिए लो, लोन ले लेते हैं Ketu राहु सिक्स ट्वेल्व।
और आठवां अदर्स मनी है, इजिली एक्सेसिबल है, ट्राइन में पड़ता है। आप Ketu यहाँ बैठ के बोल रहे हैं मत लो यार, बहुत लेना है तो छोटा छोटा ले लो, दस बीस पचास हजार लाख रुपए ले लो। आप सुन किसकी रहे हो? राहु की। सिक्स्थ में बैठा हुआ राहु आपको एबिलिटी देता है how to handle enemies, क्योंकि आपने प्रारब्ध में वो कर रखा है। इसलिए सिक्स्थ हाउस का Ketu अगर आप देखेंगे तो ऋण, रोग और शत्रु तीनों के मामले में बहुत ही अच्छा है। सिर्फ आपको एक उपाय करना है। देखो ये उपाय मैं जेनरिक बताता हूं। जब आपको प्रॉब्लम हो, आप अपने आप से बात करने की आदत डालें।
हम्म।
आप जैसे मैं राजीव हूं, मुझे प्रॉब्लम है, मैं बैठ जाऊंगा और मैं राजीव से बात करूंगा। ये वो राजीव है, मैं सन से बात कर रहा हूं, ये वो राजीव है जो कई जन्मों से एक्सपीरियंस लेके आ रहा है। मैं उस Ketu से बात करने की बात कर रहा हूं जिसने छठे घर को साध रखा है और मुझे उसका उपाय मिलेगा। लोग ये करते नहीं, ये प्रैक्टिस नहीं करते, पहले होती थी।
लोग अपना नाम तो चैंट करते हैं।
देखो अपना नाम का चैंटिंग तो फिर एकदम अलग ही कॉन्सेप्ट है कि जो सोल का बॉन्डेज है उसको रिलीज करने के लिए नाम की चैंटिंग करनी चाहिए। वो पहली चैंटिंग लाइफ क्यों नहीं चाहिए, लोग करते नहीं है, वो करते नहीं है।
ये तो होते ही जब हमारा नाम रख रहे होते हैं तो तब।
पहली चैंटिंग जो है, हाँ, नाम की चैंटिंग करनी चाहिए। जो नाम आपके नक्षत्र से निकल के आया ना, मून के नक्षत्र से, उसकी चैंटिंग करो। सोल का जो बॉन्डेज है उससे आप रिलीज, जो आपके बॉडी और सोल जो, जो बॉन्डेज में फंसा हुआ है सोल, उससे मुक्त हो जाओगे। तो वो एक अलग ही लेवल पे, अलग ही डिस्कशन है। अब चलते हैं सातवें घर की तरफ। सातवें घर की तरफ जाते हैं। सातवें में Ketu क्या करेंगे?
कहीं अटक गया था बीच में।
हम्म, हाँ ठीक है, नहीं छठे का मैंने बात किया। सातवें में क्या है Ketu का, कि सातवें में Ketu शादी में डिले देंगे क्योंकि आपने भोग रखा, वो चाहते नहीं।
हम्म।
देखो तीन सात और ग्यारह को उनको इंटरेस्ट नहीं है।
हम्म।
यही तीन सात ग्यारह है ना जो महर्षि पराशर ने कहा था कि काम डिजायर भाव है तो इसको दिक्कत, उनको इंटरेस्ट नहीं है।
हाँ।
ऐसा व्यक्ति रिलेशनशिप को अहमियत भी नहीं देता है और रिलेशनशिप की अहमियत शादी के बाद वो समझता है।
हाँ।
लेकिन ये प्लेसमेंट बहुत अच्छा है दुनिया के लिए। आप दुनिया के लिए बहुत सोचोगे, देखो, क्योंकि पहले घर में राहु हो गया तो आप अपने ऊपर फोकस कर रहे हो, लेकिन अगर सातवें घर में थोड़ी सी एनर्जी अगर ऐसा व्यक्ति लगाता है, और वो लगाएगा, दशा अंतरदशा दिखाएगी, ठीक है, अगर स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में है तो यह व्यक्ति समाज के लिए बहुत कुछ करने का मादा रखता है और करेगा भी। यही Ketu आठवें में चले जाए, अगेन मेरा फेवरेट प्लेसमेंट है, पढ़ो जितने आपको एस्ट्रोलॉजी पढ़नी है, अकल्ट करना हो, रिसर्च करना हो, डेटा साइंटिस्ट बनना हो, अब आपको डॉक्टर बनना हो, इंजीनियर बनना हो, क्योंकि मैथमेटिक्स ये दिखाते हैं,
डिटेल्स, डिटेल्स में घुसा देता है पागलों की तरह।
ठीक है, हाँ, डिटेल्स में जाते हैं आप, और डिटेल्स, जिस डिटेल्स में ये जाते हैं ना, ये डेटा के डिटेल में जाते हैं, ठीक है, चीजों के डिटेल में जाना वो वीनस का काम है।
हाँ।
हाँ, आईज टू डिटेल जिसको हम लोग बोलते हैं, अटेंशन टू डिटेल, सॉरी, तो वो वाला काम जो है उनका है। लेकिन इनका है डेटा में चले जाएंगे, रिसर्च करेंगे, एनालाइज करके निकाल के बाहर लेकर के आएंगे, बहुत अच्छा वो सर्जन बना देंगे, कटवट करने वाले, मारा चाकू पेट खुल गया।
हाँ, ये भी Ketu जहां पे होता है वहां पे एक Surgery भी देता है।
हाँ जी, मतलब वो कट दे सकते हैं अगर मैलेफिक इन्फ्लुएंस में है तो। सेकंड हाउस में Ketu है, ये देखिए, अब अब ढूंढते रहिए यहाँ पे, हाँ कट है, फेस पे कट है, Ketu सेकंड हाउस में है, तो ये कौन सी बड़ी बात है।
हाँ।
Ketu जहां रहेगा वहां तैयार हो जाइए। सातवें घर में है तो एब्डोमेन में आएगा, और महिलाएं इस चीज को लेकर बहुत परेशान रहती हैं, यार पेट में एक एरिया में हो गया, तो वो होगा, उसको संभलने की जरूरत है, आपको उसको साधने की जरूरत है, और Ketu को साधना बहुत आसान है।
आठवां। <laughs>
आठवां, आठवां आपका बॉडी पार्ट में भी आप देखते हो, एनएस है, हिप का एरिया है, तो वो सब चीजें वो अपने बत्तीस साल में दिक्कत देते हैं। लेकिन आठवें के Ketu because ट्राइन में पढ़ते हैं बारहवें के, तो मोक्ष के लिए बहुत अच्छा प्लेसमेंट है। कुंडलिनी शक्ति यहाँ से देखते हैं, और कुंडलिनी शक्ति का जो पहला चक्र है, ठीक है, हाँ, वहीं से शुरू होता है, और Ketu उसके लिए बेस्ट सुटेबल है।
हाँ। जागरण।
तो यू आर लकी Ketu अगर एट्थ में है तो।
या
अब आगे बढ़ते हैं नाइन्थ में, यहाँ वो बहुत खुश है यार, धर्म का है भाग है, तीसरे से नौवें में आ गए, जहां राहु को दिक्कत थी इनको बहुत खुशी है, धर्मा फॉलो करेंगे, गुरु चाहिए जो ज्ञान का कारक हो, जो रास्ता।
वेल है।
इसीलिए Ketu के दो उपाय होते हैं, एक तो हम लोग राहु से करते हैं और दूसरा गुरु से भी करते हैं। गुरु के माध्यम से Ketu का उपाय होता है, और Ketu खुशी खुशी उसको स्वीकार भी कर लेते हैं। तो मान लीजिए आपने जुपिटर देखा, कनेक्शन फॉर्म हो रहा है चार्ट में, और कहीं Ketu बैठे हो, उनको दिक्कत हो रही है, तो आप जुपिटर का उपाय करेंगे तो Ketu आपके शांत हो जाते हैं, क्योंकि वो नाइन्थ हाउस में अच्छा रिजल्ट देते हैं। धर्म, आपको धर्म, आप अपने गवर्नमेंट के प्रति ईमानदार रहेंगे, अपने पिता के प्रति ईमानदार, अपने बॉस के प्रति ईमानदार रहेंगे, फॉलो करेंगे, रिलीजियस प्लेसेस पे जाएंगे, आप बहुत कुछ करेंगे इस चीज से, ठीक है। उसके बाद टेंथ में जाए, टेंथ में बहुत अच्छा है। देखिए Ketu किसी भी घर में हो तो Ketu का काम क्या है कि प्रारब्ध से कर्म और लोग दोनों लाते हैं। कर्म तो लाते नहीं, लोग लाते हैं, ठीक है। हर घर के हिसाब से लोग लाएंगे, सामने खड़ा कर देंगे, भैया ये एक आदमी है आपके सामने खड़ा हो गया, अब इसके साथ कर्मा कैंसिल कीजिए।
बात
ठीक है, अब दसवें घर की बात करूं तो आप नौकरी करते हैं, तो नौकरी तो मल्टीपल नौक, हाँ आपको सर्विस में जॉब में दे देगा, ट्रांसफर तुरंत तुरंत देगा।
मल्टीपल बिजनेसेस।
अभी जैसे Ketu टेंथ हाउस बहुत बढ़िया है, नौकरी करने का एक साल नौकरी किया, बीस पच्चीस लोगों से करना बाकी था, पूरा किया, पता नहीं उसके लाइफ में क्या हुआ, खैर वो पता किया जा सकता है डी टेन से क्या हुआ, तुरंत से उसने नौकरी बदल ली।
हम्म।
एक व्यक्ति ने फीडबैक दिया था किस पे, यूट्यूब पे, कि सर मैं तो नौ दस महीने में बदल लेता हूँ। बात सही भी है, बदलता भी होगा व्यक्ति, उसका वही प्रारब्ध है, Ketu वैसे ही उसके साथ काम करा रहा है। ठीक है,
नौकरी Ketu बदलवाएगा जल्दी या मून बदलवाएगा?
क्या जॉब
नौकरी जल्दी बदलना, हाँ।
टेंथ हाउस में बैठा हुआ Ketu बदलवाएगा। टेंथ हाउस में मून बदलवाते हैं, मून फ्लक्चुएशन देते हैं, लेकिन टेंथ हाउस में Ketu क्यों? क्योंकि अगर जल्दी जल्दी नहीं बदलेगा तो आपको नए नए लोगों से आपको मिलना नहीं होगा, जिसके साथ कर्मा जो बाकी है वो कैंसिलेशन नहीं होगा।
कर्मा कैंसिलेशन करना है।
इसलिए टेंथ हाउस Ketu कट करते हैं जॉब को, हुआ खत्म हुआ, कट करो नेक्स्ट जॉब, कट करो नेक्स्ट जॉब।
तो ऐसे तो सेवेंथ, ऐसे तो सेवेंथ का Ketu बहुत सारे रिलेशनशिप देगा, फिर जितने कर्मा है सारे कट करते जाओ।
आपको क्या लगता है मैंने बात नहीं करी, अगर गलती से बुध के साथ संबंध बन जाए, देखिए आपका फ्रेंड सर्कल बढ़ जाएगा, उसमें वीनस को मिला, मून को मिला दीजिए, वो फ्रेंड सर्कल किसी और चीज में तब्दील हो जाएगा।
बुध के साथ मरकरी और Ketu,
हाँ, मरकरी और Ketu. अब एक, अब देखो, अब बता तो दिया कि मून जैसे ही उसके साथ ऐड किया, मून क्या है, मून तो ऑलरेडी अलोप हम लोग बोलते हैं, हाँ गॉन केस है, तो कुछ और ही करने की वो कोशिश करेगा।
और मून और Ketu साथ में। हाँ। हाँ, गॉन केस है। <laughs>
बुध जो है पहले दोस्त लाके दिया, मून उसमें आ गया तो मून कुछ और करने की कोशिश कर रहा है, उसमें बोल रहा है चलो एक स्टेप आगे चलते हैं।
हाँ।
अच्छा सातवां है तो बोलता है चलना कहाँ है, या तो ग्यारहवां चलो सोशल सर्कल में एंजॉय करने, और नहीं तो तीसरा चलते हैं किसी होटल में चलते हैं।
तीसरा चलो।
तो वो उनका वो वाला काम है। तो ये एक आ, मैं Ketu का ऐसा नहीं, Ketu ला के देते हैं, बहुत दोस्त ला के देते हैं, शादी विवाह सब चीज कराते हैं Ketu.
हाँ।
ये ये भ्रम ना कोई फैले कि Ketu है तो शादी नहीं हो, सब होगी, शादी होगी, बाल बच्चा होगा, सब।
नहीं, ये तो अच्छी शादी कराता है Ketu, एफ्लिक्टेड ना हो तो, क्योंकि वरना मून के साथ तो डिप्रेशन भी देके जाता है।
ऑब्वियस सी बात है वो दे, दे के जाएंगे। एक इनवर्ड लुकिंग है, एक पूरे संसार में बकबक कर रहा है, वो बोल रहे हैं यार बंद करो ये अपना तमाशा, मुझे बस अंदर देखना है।
बायपोलर डिसऑर्डर।
हाँ वो वो आपको, क्योंकि एक व्यक्ति कभी अंदर देखता है कभी बाहर देखता है, तो वो प्रॉब्लम तो आपको होगी ना। उसके बाद यही Ketu इलेवेंथ में चले जाएं, यहाँ थोड़ा दिक्कत देते हैं, पांचवें में अच्छे थे, इलेवेंथ में दिक्कत है।
मटीरियल है।
हाँ, मटेरियललेस धीरे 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 आपको समाज से काटते चले जाएंगे, आपका source of income time to time cut करते रहेंगे, बड़े भाई बहन से संबंध खराब हो जाएगा, आपके पिताजी का करेज अचानक से गिर जाएगा, आपके स्पाउस का जो पूर्व पुण्य है उसका एक्सेस हो सकता है रुक जाए, आपके छोटे भाई बहन का नौवां भाग्य है उनके भाग में कटौती हो सकती है।
हाँ।
तो एक इलेवेंथ में बैठा हुआ Ketu ये बहुत सारी चीजें ये दे सकते हैं जो उनको घर नहीं पसंद है। तो कमोवेश देखो तो आपको Ketu कहाँ खराब मिल रहे हैं, तीन में, सात में और ग्यारह में जो काम भाव है, और तीन जगह बहुत अच्छे हो गए राहु।
दस में सब अच्छे हैं, छह में सब अच्छे हैं। तो अगर आप सीधा पूछो rahu ketu कहाँ अच्छे हैं, मैं बोलूंगा उपचया में बहुत अच्छे हैं जी, काम भाव में एक अच्छे हैं एक अच्छे नहीं है, अब हमने चर्चा कर ली।
हाँ।
दो आठ में दोनों अच्छे हैं, अगर एस्ट्रोलॉजी में आपको रहना है, अदर्स मनी एक्सेस करना है। लगना में अच्छे हैं जी, क्योंकि आपको वेल्थ देते हैं और साथ में बैठ के दुनिया का केयर करते हैं। कौन सा घर बच गया? कोई घर तो बचा नहीं, सब घर तो अच्छा ही है।
सिक्स का Ketu लेकिन मैं नहीं मानती कि वो एनिमी से लड़ने की वो देता है। सिक्स का Ketu तो बहुत शांत कर देगा, लड़ ही नहीं पाओगे।
लड़ने की नहीं, नहीं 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 नहीं। सिक्स्थ का Ketu ये दिखाता है कि एनिमीज को जीतने के लिए आपके पास पहले से आप वो बुद्धि लेकर के आ रहे हो। Are you able to utilise that? आठवें का Ketu आपको दिखाता है ज्योतिष आपने सीख रखा है, दो लाइन पढ़ते हो और बीस लाइन समझते हो।
हम्म।
छठे का Ketu आपको लोन मैनेजमेंट सिखा देता है कि आपको पहले से आपने कर रखा है एनिमीज को हैंडल करना आप, लेकिन आप उसको अगर इस जन्म में आप Ketu छोड़ के बारहवें को चले जाओ तो छठा हैंडल नहीं होता, लेकिन छठे पे फोकस करो तो आप फिर Ketu के द्वारा हैंडल कर लोगे।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ, वो कॉन्सेप्ट है।
हाँ, वो कॉन्सेप्ट है।
डिपेंड करता है किसकी तरफ ज्यादा जा रहे हो, राहु की तरफ या Ketu.
आप किसके, हाँ, ड्रिवन बाय राहु और driven by Ketu. Driven by Ketu, Ketu का हाउस सद रहा है। ड्रिवन बाय rahu ketu जहां बैठे हैं आपको आफत कर देंगे, क्योंकि राहु जो है वो जो उसने साध रखा है उसको लेकर के आपको बोल रहे हैं, तू तो बहुत अच्छा है, चल आगे कर।
हाँ।
बारहवें के Ketu बहुत अच्छे हैं मोक्ष के लिए, मंत्र, आ, साधना के लिए, आप Meditation करोगे बहुत बढ़िया है, मतलब उसके लिए तो कहना ही नहीं है। और आपको विदेश नहीं जाने देंगे, कोशिश करेंगे आप देश में रहें, कोशिश करेंगे, हाँ कोशिश करेंगे, not necessarily.
तो हाँ, होम टाउन में रखो। बाउंड्री
तो ये आपका है,
और इंटीमेसी इश्यूज, Ketu बारहवां घर, इंटीमेसी इश्यूज।
हाँ वो भी होगा।
हाँ।
तो ये सारी चीजें हो गई आपको rahu ketu दस, मतलब सारे घरों का। rahu ketu से डरने की जरूरत नहीं है अश्विन, लोग डरते हैं, इसकी यूटिलाइजेशन, इसकी एनर्जी बहुत अच्छी है, कार्मिक प्लैनेट है, कलयुग में इनकी जरूरत है। अगर राहु नहीं है तो सपना भूल जाइए, पैसा वैसा नहीं,
तो सोशल मीडिया होगा ही नहीं, इंटरनेट होगा ही नहीं, फोन ही नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, कम्युनिकेशन ही नहीं होगी।
कुछ नहीं होगा।
<laughs> हम बात ही नहीं कर पाएंगे।
और, और उससे भी ज्यादा आप ये समझो कि राहु और राहु की मैं खास करके बात करता हूँ, अगर आप स्पिरिचुअलिटी में हैं तो Ketu चाहिए, एस्ट्रोलॉजी में Ketu चाहिए। राहु अगर नहीं हो तो इस संसार में आप बड़ा काम नहीं कर पाएंगे। जुपिटर, जुप-, जुपिटर के सहारे आप बड़ा काम नहीं कर सकते।
चेंज तो राहु ही लाता है।
देखिए जो हमने पढ़ा,
जुपिटर बड़े काम को और बड़ा कर सकता है, पर बड़ा काम शुरू नहीं कर सकता।
देखिए जुपिटर का जो बड़ा है ना, वो नॉलेज वाला बड़ा है, मटेरियलिस्टिक बड़ा नहीं है।
हाँ।
जुपिटर का मतलब किताबें पांच पढ़ लेगा, लेकिन स्टेज पे जाके जब डिलीवर करने की बात आएगी ना, लोगों को सम्मोहित करने की बात आएगी, वो राहु चाहिए।
राहु और मरकरी।
हाँ जी ठीक है, तो वो चाहिए।
हाँ।
सो ये हो गया rahu ketu के बारह घरों का रिजल्ट।
Love it. Rahu ketu में तो मैं ही वो हो जाती हूँ कि मतलब वाओ <laughs> rahu ketu. पर ऐसा क्यों है कि राहु की दशा इतनी लंबी है, Ketu की दशा छोटी है? इक्वल नंबर ऑफ इयर्स क्यों नहीं दिए दोनों को?
हाँ, इसका कैलकुलेशन मैं आपको एक दिन अच्छे से समझाऊंगा, क्योंकि अभी दस मिनट में मेरा कंसल्टेशन है, so I have to get ready for that.
हाँ।
ठीक है, अब आपके जो आपने बात बोली है मैं उसको यहीं पे छोड़ता हूं कि दशा का जो लेंथ है वो कैसे डिसाइड हुआ और क्यों किसी दशा को इतने साल मिली, दशा शुरुआत इसी प्लेनेट से क्यों करते हैं।
ठीक है, ठीक है। हम्म। वो, वो वाला लॉजिक मुझे पता है, मुझे पता है Ketu के बाद वीनस क्यों आती है, ये ऐसे लॉजिक पता है।
अब, अब हाँ नहीं, लेकिन शुरुआत कहां से होती है,
शुरुआत सन से होनी चाहिए।
क्यों? पहला नक्षत्र किसका है?
इसका
पहला नक्षत्र कौन सा पड़ता है? आप शुरू करते हो अश्विनी से,
मेरे को नहीं आता। अश्विनी पड़ता है, Ketu का नक्षत्र पड़ता है पहला।
हाँ वहां से, हाँ लेकिन आप शुरू वहां से नहीं करते हो,
हाँ,
तो सन से क्यों शुरू करते हो? क्वेश्चन उठता है,
क्योंकि सन नहीं होता तो पौधे नहीं होते।
बहुत बड़ा क्वेश्चन है।
<laughs>
सन अब बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, इस पे हम लोग डिस्कस करेंगे और फिर लेंथ को।
दशा की बात करेंगे। पर मैं, मैं हमेशा इसको ऐसे देखती थी, मैं कहा अगर भगवान ने भी राहु की दशा Ketu से ज्यादा लंबी बनाई है तो मतलब सोचो अभी के टाइम में राहु कितना इंपॉर्टेंट होगा कि भगवान ने भी कहा है कि इसकी दशा लंबी ले लो तुम, पहले भुगत लो अच्छे से, पहले बोल लो, कम्युनिकेट कर लो, उसके बाद Ketu की दशा छोटी सी दूंगा, उतने में ही सब सिखा जाएगा।
हाँ देखिए <laughs> हाँ, तो ये दशा का जो लेंथ है इस पे भी हम लोग बात, बात करेंगे। दशा बहुत इंटरेस्टिंग है। देखिए ज्योतिष में आप सब कुछ पढ़ करके रट सकते हैं, लेकिन रिजल्ट निकालने के लिए जब तक उसको दशा में देखने का अगर टेक्निक आपने नहीं सीखा और प्रैक्टिस नहीं करी, आप रिजल्ट का, इवेंट का प्रिडिक्शन नहीं कर पाएंगे कब होगा।
हाँ,
आप जाते रहिए, अंतर प्रत्यंतर करते रहिए, उससे कुछ होना जाना है नहीं। और,
मैं तो कहती हूँ अच्छे से अच्छा हॉरोस्कोप है, अगर दशा खराब है तो हॉरोस्कोप जीरो है, दशा सब कुछ बनाती है।
और बहुत तरह की दशाएं होती हैं, विंशोत्तरी की ही कितनी वेरिएशंस हैं जो कि लोग नहीं चेक करते हैं।
हाँ,
उसके बाद आप जैमिनी में चले जाओ, फिर कालचक्र दशा है, नैसर्गिक दशा है, दशाओं की कमी नहीं है। और
करोड़ों साल लग जाएंगे यही करते, करोड़ों।
हाँ, तो ये सीखना होता है।
<laughs>
और इसके बाद हम लोग अगले दिन जो है इसके ऊपर डिस्कस कर लेंगे यशवी, अगर
दशा और प्रोफेशंस नेक्स्ट वीडियो।
अच्छा हाँ, आपको आपका ये बड़ा अच्छा, आपका मतलब चहेता टॉपिक है कि सारे प्रोफेशन का कॉम्बिनेशन बता दूं, बता दूंगा आपको अगले वीडियो में कि एस्ट्रोलॉजर कैसे बनते हैं, इंजीनियर, डॉक्टर, बिजनेस का है, थोड़ा हम लोग डिटेल में भी डिटेल में देखेंगे बिजनेस में।
ये प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, <laughs>
हाँ जी, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, कौन सी दशा, अंतरदशा, आ, कौन से ट्रांजिट से आप कैसे पकड़ेंगे कि इलेक्शन जीतेंगे कि नहीं जीतेंगे, कंपटीशन में।
हाँ, डॉक्टर हो तो होम्योपैथी के की Surgery के, ये भी अलग है, ये सब
करेक्ट, हाँ मतलब वो कट कर रहा है या जड़ी बूटी से निकाल के ला रहा है, वो क्या कर रहा है, वो पानी मिला रहा है।
नेचुरल दवाई या मैन मेड दवाई, ये भी।
अब आपने बोला तो बड़ा अच्छा, देखो चीजें तो आप खुद से समझ सकते हो।
हाँ,
अभी होम्योपैथिक वाले को देखोगे तो होम्योपैथी में डॉक्टर का क्या है भाई, वीनस होना चाहिए, मृत संजीवनी है। हाँ ठीक है, आपने एक वीनस पकड़ लिया मान लीजिए, अब उसके साथ आपने कहा कि ये डॉक्टर बनेगा और ये वाटर से ऐसे मिलाएगा, ठीक है, वो देखते हो केमिक, हाँ आ गया मून आ गया।
केमिकल मिक्सिंग, मून
तो आपने कहा कि जब वीनस और मून का कॉम्बिनेशन होगा तो यह व्यक्ति जो है वो होम्योपैथिक डॉक्टर। हेलो,
कंसल्टेशन।
इसको मैं ऐसे कट कर दूंगा, एक मिनट में रुक जाओ, अभी तो 8 मिनट टाइम है।
करेंगे करियर अगले में बताएंगे गाइस। अगली वीडियो के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब, नहीं तो नहीं दिखेगी जब वो वीडियो आएगी।
नहीं तो वो, वो मैं बता दे रहा हूँ कि जो केमिकल की मैं बात कर रहा था उसको मैं पूरा करता हूँ। तो आपने वीनस पकड़ा, फिर मून पकड़ा, आप पानी मिला रहे हो, क्योंकि वो पानी मिलाते हैं, डाइल्यूट करते हैं, ठीक है, और उसमें केमिकल भी है, ठीक है, और ये पुरानी विधा है।
हाँ। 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 हाँ।
केमिकल किससे देखते हैं? केमिकल सैटर्न भी दिखाता है।
जुपिटर। सैटर्न केमिकल होता है।
हाँ जी, आप केमिकल इंडस्ट्री में चले जाइए, आपको
अच्छा हाँ, सैटर्न और जुपिटर पेट्रोकेमिकल, पेट्रोल बना ना, तो हाँ ठीक है सैटर्न।
ठीक है, तो आप ये कॉम्बिनेशन आपको हो यार होम्योपैथिक में जाओगे, क्योंकि किताबें बहुत पुरानी पढ़नी होती हैं आपको। सरिता जी आप हैं यहाँ पे, ठीक है, ये आप तो ये अभी, अ, थोड़ी देर में, हाँ ठीक है, वो मैं अभी जाऊंगा तो कोई बात नहीं, क्योंकि यही लिंक मैंने लगता है उनको भी शेयर कर दिया था।
हाँ।
अ, अभी इसको यहीं पे विराम देते हैं, अगले वीकेंड हम लोग फिर मिलते हैं और आपके बाकी जितने भी क्वेश्चंस हैं वहाँ, उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि मुझे ज्योतिष का डिस्कशन और अभी just to let others know कि अप्रैल एंड या मई में, मई फर्स्ट वीक में पुणे और मुंबई का मीटअप प्लान है।
डन। दिल्ली नहीं? <laughs>
यशवी इस बार वहां आएगी और वहां आकर के वो वीडियो बनाएगी, ठीक है, चलिए, हाँ वहां हम लोग मिलते हैं यशवी, ठीक है, चलिए आज के लिए विदा लेता हूँ, नमस्कार, Thank you.
ओके यार। डन। डन। Thank you.